हेलो नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है the Bharat Talks पे। बात करें कर्नाटक में जो hijab पर यहाँ पे संग्राम छिड़ा हुआ था, उसमें एक रिजल्ट तो यहाँ पे आ चुका है। वीडियो में बताने वाला हूं कि आखिर किस तरह से यहाँ पे हाई कोर्ट पे जो चल रहा था मामला वो supreme court तक अब जा पहुंचा है। इसके अलावा यहाँ पे हेमा मालिनी है वो भी कूद पड़ी है मैदान में, उनका भी बयान आया है। इसके अलावा कर्नाटक के जो एजुकेशन मिनिस्टर है उनका भी बयान आया है। पूरी तरह से यहाँ पे अब मामला है वो और ज्यादा गंभीर होता हुआ दिख रहा है। और यहाँ पे एक एक अपडेट मैं आपको वीडियो में बताने वाला हूं कि आखिर अब hijab पे यहाँ पे क्या हो रहा है। अब सबसे पहले बात करते हैं आखिर हेमा मालिनी ने क्या बयान दिया है। उन्होंने कहा है कर्नाटक जो hijab विवाद पर बीजेपी सांसद हेमा मालिनी ने कहा है कि स्कूल शिक्षा के लिए होते हैं और वह धार्मिक मामलों को नहीं पहुंचाना चाहिए। हर स्कूल में एक यूनिफॉर्म होती है जिसका सम्मान किया जाना चाहिए। आप स्कूल के बाहर जो चाहे वो पहन सकते हैं, ये कहना है यहाँ पे हेमा मालिनी का। अब बात करते हैं आखिर आज क्या हुआ है, सारी बातें मैं बताता हूँ। सबसे पहले बताता हूँ कि hijab विवाद पर कर्नाटक के एजुकेशन मिनिस्टर है वो बोल रहे हैं कि मैं खुलकर कहता हूं कि इसके लिए खास इस्लामिक संगठन जिम्मेदार है। मतलब ये पूरा जो मामला है ये इस्लामिक संगठन है कि वो ये जानबूझकर यहाँ पे hijab के बहाने लड़कियों को भड़काया गया है। ये कहना है भाई साहब कर्नाटक के एजुकेशन जो मिनिस्टर है उनका। उन्होंने यहाँ पे कहा है कि मैं खुलकर कहता हूं कि कर्नाटक में hijab विवाद के पीछे इस्लामिक संगठन सोशल डेमोक्रेटिक पार्टी की एक wing campus front of India का हाथ है। हमें इस बात के सबूत भी मिले। उस संगठन के भड़काने का ही नतीजा है कि कुछ लड़कियां hijab के लिए आवाज बुलंद करने लगी। पहले ऐसी मांग नहीं उठती थी, अचानक हंगामा यहाँ पे होने लगा। यह है बीसी नागेश का कहना, जो कि कर्नाटक के एजुकेशन मिनिस्टर है। तो उन्होंने साफ साफ बता दिया कि Islamic organisation popular front of India की पॉलिटिकल विंग की ये साजिश है, ये सारी चीजें ये इन्होंने बताया। और जब इनसे पूछा गया कि अगर आपके पास क्लू है तो फिर सरकार इन्वेस्टिगेशन शुरू कर चुकी होगी, तो इन्होंने बताया मैं एजुकेशन मिनिस्टर हूं, ऐसे मामले में इन्वेस्टिगेशन के लिए गृह मंत्रालय से आदेश जरूरी है। मैं राज्य के मुख्यमंत्री और गृह मंत्री से मिला था, मैंने उनसे इस बारे में बात की है, इन्वेस्टिगेशन की सलाह भी दी है, इन्वेस्टिगेशन शुरू हो चुका है। इससे पहले हमारे ध्यान हिंसा को बढ़ने न देना है और यहाँ पे अनुशासन में यहाँ पे आ जाए स्टूडेंट्स, ये सारी बात उन्होंने बताई है और बता दिया कि किसका हाथ है और इनके पास सबूत भी है। तो ये बीसी नागेश जी है जो कर्नाटक के एजुकेशन मिनिस्टर है, इनका ये कहना है। अब बात करते हैं आखिर यहाँ पे कोर्ट में क्या क्या हुआ है। जो छात्राओं का वकील है संजय हेगड़े, उसने यहाँ पे क्या बोले, क्या क्या बात हुई है, सारी बात मैं बताता हूँ। संजय हेगड़े ने कहा है कि यह केवल धार्मिक आस्था का मामला नहीं है, बल्कि इससे लड़कियों की शिक्षा का सवाल भी जुड़ा हुआ है। इसके अलावा कर्नाटक के एजु-, एजुकेशन एक्ट में यूनिफॉर्म और पेनल्टी को लेकर कोई प्रावधान नहीं है। यह है भाई संजय हेगड़े, जो कि लड़कियों का, जो hijab वाली लड़कियां हैं उनका पक्ष ले रहे हैं। चीफ जस्टिस बोलते हैं हमने आपसे इस बात को समझ लिया कि कर्नाटक एजुकेशन एक्ट में इसको लेकर प्रावधान नहीं है। इसके बाद में फिर ये बोलते हैं कि hijab एक जरूरी धार्मिक प्रतीक है। ये देखिए क्या बोल रहे हैं यहाँ पे कि hijab एक जरूरी धार्मिक प्रतीक है।
हेगड़े बोल रहा है कि इस मामले में कोर्ट को अंतरिम आदेश देना चाहिए ताकि याचिका लगाने वाली लड़कियों को राहत मिल सके और इस सेशन में बची हुई तीन महीने की अवधि में कॉलेज अटेंड कर सके। मतलब यहाँ पे hijab के साथ में तीन महीने तक आए, ये कहता है यहाँ पे हेगड़े। और चीफ जस्टिस यहाँ बोल रहे हैं कि हम इस मामले में स्कूल कॉलेज खोलने तक का आदेश जारी करेंगे, लेकिन जब तक इस मामले की सुनवाई जारी नहीं होती किसी भी स्टूडेंट को धार्मिक कपड़े पहनने की जिद नहीं करनी चाहिए। यह कुछ दिन का मामला है, लेकिन जब तक कोर्ट का फैसला नहीं आता तब तक इस तरह की चीजें ना पहने, ना तो hijab पहनेंगे ना भगवा कुछ पहनेंगे, ये कहना है यहाँ पे चीफ जस्टिस का। लेकिन हेगड़े बोलता है लेकिन कुछ दिनों के लिए हमारी आस्था को रोका नहीं जा सकता, भाई hijab के कारण इसकी आस्था के साथ खिलवाड़ हो रहा है, ये कहना है हेगड़े का, इसलिए यहाँ पे hijab जरूर डालो। लेकिन चीफ जस्टिस ने यहाँ पे बोल दिया कि भाई सभी के धार्मिक प्रतीक पहनने पर रोक लगा रहे हैं, यहाँ पे हिंदू मुस्लिम सबके धार्मिक प्रतीक, चाहे hijab हो चाहे से यहाँ पे भगवा हो, सब पे रोक लगा रहे हैं। इस पर वकील ने यहाँ पे विरोध भी जताया। ये हुआ है आज। और अब यहाँ पे एक सबसे बड़ी बात मैं बता दूं कि संजय हेगड़े जो है वो तो यहाँ पे हाईकोर्ट में दलील दे ही रहे थे छात्राओं की ओर से, लेकिन ये मामला जानबूझकर कांग्रेस नेता और वकील Kapil Sibal ने भी यह केस कर्नाटक, karnataka high court से supreme court में ट्रांसफर करते हुए नौ जजों की कॉन्स्टिट्यूशन बेंच से सुनवाई कराने की मांग की। ये देखिए Kapil Sibal यहाँ पे भी घुस गया और यहाँ पे बोल रहा है कि नौ जजों की कॉन्स्टिट्यूशन बेंच है उससे सुनवाई करवाओ यहाँ पे। ऐसे में यहाँ पे जो याचिका पर सुनवाई के दौरान सीजेआई ने कहा है कि पहले कर्नाटक high court में आज होने वाली सुनवाई का फैसला आने दे, इसके बाद हम इस मामले को देखेंगे। फिर भी लगातार यहाँ पे Kapil Sibal बोलता रहा कि नहीं यहाँ पे supreme court सुनवाई करे, लेकिन यहाँ पे मांग को खारिज कर दिया गया कि जब तक यहाँ पे पहले कोर्ट का फैसला नहीं आता उसके तब तक यहाँ पे supreme court जो बेंच है वो यहाँ पे सुनवाई नहीं करेगी। इसके बाद में Kapil Sibal वो भड़क गया और वहां से चला गया। ये सब हुआ है अभी तक। तो अभी तक फाइनल ये हुआ है कि यहाँ पे चाहे से hijab हो चाहे से भगवा हो, सबको अभी कुछ दिन के लिए बंद कर दिया गया है। और इसके अलावा स्कूल कॉलेजों के 200 मीटर के दायरे में यहाँ पे जमावड़े की अनुमति नहीं है, भीड़ इकट्ठी करने की अनुमति नहीं है, क्योंकि अक्सर यहाँ पे हमने देखा है कि अभी बाहर के लोग भड़काऊ लोग हैं, वो भी पत्थर उत्थर फेंक रहे थे यहाँ पे। तो यहाँ पे बेंगलुरु में school, pre university college, degree college, अन्य शैक्षणिक संस्थाओं के गेट के 200 मीटर के दायरे में किसी भी तरह के जमावड़े या विरोध प्रदर्शन की अनुमति नहीं होगी। यह गाइडलाइन तत्काल प्रभाव से दो हफ्तों तक लागू रहेगी। तो भाई चौदह दिन तक यहाँ पे कर दी है। अगर यहाँ पे कोई आता है फिर भी भाई hijab पहना दो या फिर ये करवा दो तो उनके यहाँ पे पीछे पहले जाएंगे और अच्छी तरह से डंडे पड़ेंगे। यहाँ पे ये भी सामने आ चुका है मामला। और यहाँ पे महाराष्ट्र के मंत्री आदित्य ठाकरे ने कहा है कि जहाँ स्कूल कॉलेजों में निर्धारित यूनिफॉर्म है उसका पालन किया जाए, केवल शिक्षा पर ध्यान दिया जाए, धार्मिक या राजनीतिक मुद्दों को स्कूल कॉलेजों में नहीं लगाना चाहिए। ये यहाँ पे कहना है आदित्य ठाकरे का। महाराष्ट्र में से क्या हाल है वो आप सभी को पता है कि क्या आजकल हो रहा है, लेकिन फिर भी यहाँ पे वो भी पीछे नहीं हटे यहाँ पे टांग अड़ाने से। और कर्नाटक के राजस्व मंत्री वो बोल रहे हैं कि ना तो सरकार hijab के पक्ष में है ना ही केसरी के पक्ष में। यहाँ पे स्कूल में ड्रेस कोड अनिवार्य है और यहाँ पे छात्रों की सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए स्कूल कॉलेज को भी बंद कर दिया है और इस राजनीति के पीछे कांग्रेस है, ये कहना है कर्नाटक के राजस्व मंत्री का। और अभी यहाँ पे अब यहाँ पे फैसला जल्दी आने वाला है कि क्या यहाँ पे होता है कोर्ट के द्वारा। तो देखा आपने किस तरह से Kapil Sibal यहाँ पे जानबूझकर इस मामले को हाई कोर्ट से supreme court पर ले जा रहे थे और यहाँ पे वकील लड़कियों का पक्ष ले रहा था लगातार और बोल रहा था कि hijab को अलाउ करे तीन महीने तक कम से कम, जब तक ये पूरा सेशन नहीं हो। इस तरह से लगातार प्रेशर बनाया जा रहा था। कोर्ट जब बोल रहा है कि नहीं, हम किसी को अलाउ नहीं करेंगे, ना भगवा करेंगे ना hijab करेंगे, किसी भी तरह का नहीं करेंगे, केवल ड्रेस कोड को फॉलो करना पड़ेगा जब तक यहाँ पे डिसीजन नहीं आ जाए। लेकिन फिर भी यहाँ पे लगातार यहाँ पे वकील है जो यहाँ पे hijab को अलाउ करवाने की कोशिश कर रहा था। खैर यहाँ पे अब मामला है, ये अभी हाई कोर्ट की तरफ से पूरा डिसीजन नहीं आया, देखते हैं क्या डिसीजन आता है। लेकिन Kapil Sibal का चेहरा एक बार फिर से बेनकाब हो गया है। बात करें इस Kapil Sibal की तो हमेशा से यहाँ पे जो भी देश हित में काम होता है उसमें हमेशा से टांग अड़ाता है। राम मंदिर का जब मुद्दा था तब भी ये बार बार यहाँ पे उसके अंदर टांग अड़ा रहा था। कभी यहाँ पे बोला जा रहा था कि राम मंदिर की जगह हॉस्पिटल बना दो, कभी स्कूल बना दो, इस तरह से लगातार यहाँ पे टांग अड़ाई जा रही थी और यहाँ पे बीजेपी के भी बीच में यह टांग अड़ा रहा था। और अब एक बार फिर से ऐसा ही करता हुआ दिख रहा है। सीए, एनआरसी, किसान लोगों के लिए जो भी बिल आया था, कुछ भी यहाँ पे करना हो तो यहाँ पे हमेशा Kapil Sibal है जो हमेशा इन कामों में टांग अड़ाता है। और एक बार फिर से इसने दिखा दिया कि आखिर यहाँ पे किस तरह से देश हित में कोई भी काम होगा तो ये हमेशा बीच में आएगा। और अब hijab के समर्थन में कूद पड़ा कि भाई hijab पहने, लेकिन अगर बात करें वहां पे भगवा दुपट्टे की तो उसमें जरूर टांग अड़ाएगा कि भाई ये अलाउ मत करो। आपका कहना है इसके बारे में, आप नीचे कमेंट करें, वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा शेयर करें, सभी तक पहुंचाए ताकि असलियत जो है वो सब तक पहुंचे। और नए हैं चैनल पे अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो भाई किसका इंतजार कर रहे हो, सब्सक्राइब कर दो, पास में जो घंटी का निशान है उसको दबा के ऑल नोटिफिकेशन, ताकि आने वाला हर वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।